Hi friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरा लास्ट वीकेंड का very very productive and busy weekend routine. Coming week मेरे लिए बहुत ज़्यादा हेक्टिक होने वाला है वर्क वाइज, इसलिए मैंने इस वीकेंड को पूरा यूज़ किया कि घर के सारे काम हो जाएं, मील प्लानिंग, cleaning एटसेट्रा, ताकि आने वाला जो वीक है वो मेरा थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री और ईजी हो जाए घर के साइड से। एंड फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो माय नेम इज़ नेहा, और अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना। तो शुरुआत कर रही हूँ मैं cleaning की। आज थोड़ा सा डीप cleaning कर रही हूँ ताकि फिर पूरे वीक में सिर्फ मुझे एक दो बार वैक्यूम ही करना पड़ेगा। आ, तो Sofa cover, बेडशीट वगैरह सब कुछ मैं आज धो दूँगी। एंड फ्रेंड्स, बिलीव मी, अगर आप इंडिया में रहते हैं और आपके पास एक हाउस हेल्प है जो ये सारे काम आपके लिए कर देते हैं, you should be very very grateful for them, क्योंकि जब आप इंडिया के बाहर जाते हो ना तो इन चीज़ों की जो वैल्यू है वो सच में पता चलती है। तो यहाँ पे मैंने अपने कपड़ों को तीन पोर्शंस में सेग्रीगेट कर लिया है। पहला पाइल है टॉवल, बेडशीट, Sofa covers, जो भी हैवी कपड़े हैं उनका। दूसरा रेगुलर क्लोथ्स एंड तीसरा है जो मैट्स, पोचा एटसेट्रा, जो भी थोड़े डर्टी टाइप ऑफ कपड़े हैं उनका। तो पहला लोड मैं चढ़ा दूंगी जो हमारे रेगुलर वियर क्लोथ्स हैं उनका, एंड उसके बाद I will start with cleaning, जितने वो कपड़े हो जाएंगे। सो US में भी आपको काफ़ी सारी cleaning सर्विसेज मिल जाती हैं, but they are very expensive compare to India. In fact मैंने भी कई बार cleaning लेडीज़ को बुलाया है, बट वो चार्ज करेंगी for one visit once in a month around 150 to 200 dollars, जो पर्सनली विद माई एक्सपीरियंस मुझे लगता है कि इट्स नॉट वर्थ इट. अगर आप थोड़ा थोड़ा सा रोज़ घर साफ़ करते रहोगे तो कभी भी घर उतना मेसी होगा ही नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा उसको क्लीन करने में। तो क्योंकि यहाँ पे सब लोगों को अपने सारे काम खुद से ही करने पड़ते हैं, तो ये जो ट्रेनिंग है ये बचपन से ही शुरू हो जाती है। स्कूल्स में जैसे कोई गेम ख़त्म होगा तो टीचर्स बच्चों से सारा क्लासरूम क्लीन करवाएंगे, सारे टॉयज़ को अपनी जगह पे रखवाएंगे। तो बचपन से ही ये चीज़ इनमें डाल दी जाती है कि आपको अपने सारे काम खुद करने हैं, जो कि थोड़ा एक कल्चरल शॉक होता है जब आप इंडिया जैसी कंट्री से आते हैं जहाँ पे लेबर इतना चीप होता है। पर धीरे धीरे आपको इसकी आदत पड़ जाती है एंड काइंड ऑफ ये एक लाइफस्टाइल हैबिट सी ही बन जाती है। मोपिंग के लिए मैं यूज़ करती हूँ एक स्टीम मोपर का, तो उसमें पानी के साथ मैं थोड़ा सा डिटॉल एंड थोड़ा सा असेंशियल ऑयल्स डाल देती हूँ, तो उससे फ़र्श एक तो स्टीम से बिल्कुल सैनिटाइज हो जाता है एंड जो असेंशियल ऑयल्स होते हैं ना उससे बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस हो जाती है घर के अंदर। एंड बिकॉज ये वुड के फ्लोर्स होते हैं तो यहाँ पे आप कोई भी गीला पोछा नहीं लगा सकते, अदरवाइज वुड ख़राब हो जाएगी। So steam moppers are the best bets here. जो मेरा मोपर है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आपको। इसमें स्क्रबर भी है, तो जैसे मान लो कोई चीज़ है, कोई दाग है जो निकल नहीं रहा, तो you can just scrub it there and वो उससे बिल्कुल निकल आता है।
यहाँ पे मेरे कपड़ों का फर्स्ट लोड हो गया है, तो उसमें से जो डेलिकेट्स हैं और जो नील के कपड़े हैं वो मैं अलग कर लेती हूँ, वो मैं ड्रायर में नहीं सुखाती हूँ। ये इसलिए है क्योंकि इधर के जो ड्रायर्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, because आप देखेंगे जो कपड़े बाहर आते हैं वो बिल्कुल एकदम गर्म बाहर आते हैं, उनमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं होता है। तो इससे क्या होता है कि कपड़े श्रिंक ईजिली कर जाते हैं एंड जिन कपड़ों पे कुछ डिज़ाइंस या प्रिंट्स होते हैं वो भी धीरे धीरे ख़राब होने लगते हैं। So it's best to just air dry them. And because मेरी मोपिंग भी हो गई है तो वो भी अब मैं लास्ट पाइल में डाल दूँगी। एंड वंस ये वाले कपड़े भी वॉश हो जाएंगे तो उसके बाद मैं वॉशिंग मशीन भी क्लीन कर दूंगी। सो क्विक रिंस करके मशीन क्लीन हो जाती है, because इतने सारे कपड़े धोए हैं ना तो over time machine also gets dirty. And हाँ फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों में मुझे काफ़ी सब्सक्राइबर्स के मैसेजेस आए कि Neha are you a teacher. हालांकि मैं अपने पहले वीडियोस में ये बता चुकी हूँ, पर कई बार होता है कि हमने पुरानी वीडियोस नहीं देखी होती, तो फिर से बता देती हूँ कि हाँ, I am a teacher, I am a university professor here in US. And आप ये भी पूछ रहे थे कि मैं क्या सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ, तो मैं मैथ पढ़ाती हूँ। तो मैथ बहुत ही एक ब्रॉड एरिया है, तो मैथ में ऐसा कुछ स्पेसिफिकेशन नहीं है, कभी अलजेब्रा, स्टैट्स, कैलकुलस, तो ये सब हमारी classes semester to semester change होती रहती हैं। एंड यहाँ पे भी मैं कपड़ों के साथ नील को मैंने बो-, बोला कि चलो राइटिंग कर लो, अदरवाइज़ थोड़ा सा अलग से भी टाइम निकालना कई बार मुश्किल हो जाता है। cleaning वगैरह का मोस्टली सारा काम अब ऑलमोस्ट फिनिश हो गया एंड घर इतना अच्छा neat and clean and sanitize लग रहा है ना। और मेरे हस्बैंड सारी ग्रॉसरी कर लाए थे, तो बस एक मिनट में किचन में जाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि हमारी क्या वीकली ग्रॉसरी आई है। सो, ग्रॉसरी में आई थी सब्जियाँ, पेठा, कद्दू एंड करेले। उसके साथ मेरे हस्बैंड लेके आए थे रोस्टेड चना, ठेचा, ये ट्राई नहीं किया तो ज़रूर करना, माय फेवरेट हाजमोला। ऑयल्स में मस्टर्ड ऑयल, पीनट ऑयल, हाल फिलहाल मैं यूज़ कर रही हूँ सेसमीज ऑयल, तो मैं हमेशा चेंज करती रहती हूँ ऑयल्स को। उसके अलावा है मूंगफली just for snacking, poha, curry leaves, sugar and बस कुछ बेसिक दालें एंड मैंगोस। तो साथ के साथ ही मैंने सारी मील प्लानिंग कर ली है। तो करेलों को मैंने सुखा के ड्राई करके उनका छिलका निकाल के उनको सॉल्ट एंड ऑयल में मैरिनेट कर लिया है। इससे क्या होता है, जब आप करेले बनाएंगे ना तो वो कभी भी कड़वे नहीं बनेंगे। आ, तो मेरी सारी मील प्लानिंग रेडी है। मंडे का घिया, ट्यूसडे का करेले, वेंसडे के लिए राजमा भिगो दिया है एंड थर्सडे के लिए पंपकिन। सो वीक में it just takes the stress out कि आपको क्या कुक करना है, वो ऑलमोस्ट सब कुछ रेडी ही है पहले से। एंड आज लंच में क्योंकि वीकेंड था, थोड़ा डिफरेंट बनाने के लिए मैं होम मेड पिज़्ज़ाज़ बना रही हूँ। सो, इसके लिए मैंने टू कप्स मैदा and one cup whole wheat आटा लिया है। आप हाफ एंड हाफ भी कर सकते हैं, पर आधे से ज़्यादा आप आटा मत डालिएगा, वरना वो सॉफ्टनेस पिज़्ज़ा की ना क्रंचीनेस, सॉफ्टनेस वो चली जाएगी। तो अब इसमें half tablespoon baking soda and one tablespoon baking powder हम डालेंगे।
उसके बाद सॉल्ट एंड शुगर। अब आप इसको बिल्कुल ठंडी दही से गूंदिएगा या फिर ठंडे पानी से, तो इसमें बिल्कुल भी गर्म पानी का यूज़ नहीं करना है। कोल्ड योगर्ट के साथ विद ऑयल आप इसका एक डो बना लीजिए। अब ये जो डो भी बनेगा ना, ये बहुत ज़्यादा आपको इसको नहीं गूंदना है, ये बहुत बिल्कुल लाइट सा बनेगा एंड स्टिकी बनेगा ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए। उसके बाद आप ऑयल लगा के इसको एक वेट क्लॉथ से आप ढक के रख दीजिएगा। अराउंड थर्टी मिनट्स में ये अच्छे से फर्मेंट हो जाता है, तो उतने हम लोग अपनी पिज़्ज़ा सॉस बना लेंगे। ये बहुत ही वर्सेटाइल सॉस है जो आप पिज़्ज़ा, पास्ता किसी में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए मैंने one onion, three tomatoes, few pieces of garlic, बस उनको सौते कर लिया है और उसमें से थोड़ा सा मैंने केचप भी डाल दिया है वो केचपी फ्लेवर के लिए। यहाँ पे ये मेरी पिज़्ज़ा टॉपिंग्स थी, तो मैं टॉपिंग्स को भी हल्का सा सौते कर लेती हूँ। उससे क्या होता है ना, बहुत एकदम देसी पिज़्ज़ा वाला फ्लेवर आता है। अराउंड थर्टी मिनट्स बाद मैंने अपने डो से पिज़्ज़ा बेस बना दिए हैं और 350 डिग्री फ़ारेनहाइट पे मैं अवन में उनको डाल के अराउंड टेन मिनट्स के लिए बेक कर लूँगी। यहाँ पे मैंने चाय भी रख दी है, तो जब भी, भी हम लोग पिज़्ज़ा बनाते हैं ना तो हमें साथ में चाय या कोक कुछ तो चाहिए ही होता है। तो पिज़्ज़ाज़ मेरा बेस बन गया था। उसके बाद मैंने उन्हें फिर अवन से निकाल के उन पे पिज़्ज़ा सॉस, टॉपिंग्स, चीज़ लगा के फिर से अवन में अराउंड फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख दिया है ताकि चीज़ मेल्ट हो जाए और टॉपिंग्स भी थोड़ी बेक हो जाए। एंड फाइनली हमारे पिज़्ज़ाज़ रेडी हैं। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे बने हैं। खाने में भी ना, मतलब मुझे जो एकदम इंडियन स्पाइसी पिज़्ज़ा वाला फ्लेवर होता है वो बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको भी लगता है तो ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करना। नील ने भी बहुत ज़्यादा इंजॉय किया and as well as my husband.
Thumbs up दे दे। हम्म, कैसा है?
हम्म, बहुत टेस्टी बना है। हाँ, मजा आ गया, आत्मा में जा रहा है।
So friends, recently हमारे यूट्यूब चैनल ने टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स को क्रॉस किया। I am so thankful to each of you जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। एंड इस माइलस्टोन के लिए मेरे हस्बैंड एक छोटा सा केक ले आए थे, तो बस थोड़ी सी सेलिब्रेशन है जो आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ।
Congratulations and celebration! Yay! 10,000! High five! 10,000!
हालांकि टेन थाउजेंड कोई इसे बहुत बड़ा नंबर नहीं है, पर लाइफ यही है कि बस छोटी-छोटी जो ये खुशियाँ मिलती हैं उन्हें अपनी फैमिली एंड लव्ड वंस के साथ सेलिब्रेट करते जाओ और बस छोटी-छोटी खुशियों में ही खुश होते रहो।
Thank you so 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 much. आप लोगों ने मेरे चैनल को इतना लव, सपोर्ट, एप्रिसिएशन दिया। सबसे ज़्यादा मुझे ये बात टच करती है कि मैं कोई एग्जॉटिक you know locations पे जाके शूट नहीं करती, कुछ भी B rolls, anything I don't put in my vlogs, क्योंकि I am a very you know regular person with a nine to five job and बहुत ही बिजी स्केड्यूल पे रन करती हूँ। तो जो भी घर में हो रहा होता है, जो यूट्यूब के बिना भी होता, बस मैं वही शूट करती हूँ और आप लोग उसको भी इतना अप्रिशिएट करते हो। It means a lot to me. And Neel cake खा, केक पे केक खाए जा रहा है, मैं देख रही हूँ, रुक जा। एंड इस माइलस्टोन पे मैं दो लोगों को सबसे ज़्यादा थैंक यू बोलना चाहती हूँ, वो मेरे मम्मी एंड पापा है। थैंक यू मम्मा पापा सो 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 मच। आप लोगों ने इतना कुछ किया मेरे लिए, भाई के लिए, और अभी भी कर रहे हो। एंड सबसे ज़्यादा पापा को, क्योंकि मेरे पापा भी बचपन से हमेशा थोड़े से ना स्ट्रिक्ट, मतलब कि वो भी टीचर थे तो थोड़ा सा यू नो सोशल मीडिया ये सब उनको इतना पसंद नहीं था, पर फिर भी मेरे लिए जब मैंने यूट्यूब किया उन्होंने मुझे कभी मना नहीं किया। और सबसे पहले वो मेरी वीडियो देखते हैं, पता नहीं कितनी कितनी बार देखते हैं। ऐसे हम अपने बच्चों के लिए एडजस्टमेंट्स करते हैं, जो चीज़ें हमें कभी नहीं भी पसंद थी उसे भी हम लोग अपना लेते हैं। तो it's just so beautiful. So friends, with that I end my vlog and अब मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में बहुत जल्दी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय।